गल्फ्रेंट या बॉइट्रेंट इग्नोर कर रहे हैं और ये पता ना चले क्यों तो ये तर्ब बिगड़ी बात बन जाएदी रिष्टों में समझ जड़े दर्खों देखो रिष्टे हमेशा एक जिसे नहीं रहे हैं हालाद भावनाय समय उस पर पसर करती प्यार के शुर्बात में दिन भर बाप्चित मिलने के लिए तड़क जाना उनके साथ वक्त बिताना अच्छा लगता है लेकिन एक टाइम ऐसा है जब यह सब बंध हो जाता है बाप्चित कम हो जाती है और जूनन खतम हो जाता है देखो प्यार में ऐसा होना ही है इसी चीज को इग्नोर ना समझो मुझसे अकसर पूछा जाता है ऐसा क्यूं होता है प्यार खतम क्यों हो जाता है रिष्टों में दूरियार क्यों प्यार में इग्नोर क्यों आ जाता है नहीं यहीं सबसे अच्छा सिच्वेशन होता है आपके रिष्टे का जब आप एक दूसरे पर भरोसा करते हो तो ऐसा हो जाता है हमें जब ऐसास होता है कि वो खुश है ठीक है तो हम उनका हालचाल नहीं पूछते हैं क्योंकि हमारे दिल में तसल्ले होती है यह एक हेल्दी रिलेशन का सिंबॉल है लेकिन तुम्हारे दिमाज में फिल्म और कहानिया भरी है जो तुम्हारे सामने गलग हालात पेश करती है मेरा शोना मेरा बाबु साथ जन्मों का साथ वाटी इस बकवास देखो तुम्हारा प्यार अलग है तुम्हारा रिष्टा अलग है इसे कंपेर मत करो बातचित करने की कोशिश करो बातचित से हर मुश्किल का हल निकलता है इसलिए अगर तुमने अगर बातचित कम कर दी ह तो बात्चिक करने के कोशिश करो, एक दूसर से प्यार करो और उस प्यार को दिखाओ भी, अपना माहोल बदलो, कहीं गुमने चले जाओ, एक दूसरे को वक्त दो, कारण ढूंडो, साथी अगर इग्मोर कर रहा है तो उसके पीछे कारण ढूंडो, वो कारण जाने के कोशि ही है, इसलिए हडवड़ी और इसलिए हडवड़ी से किसी नतीजे पर मत कूचों सबरो रखो, और कंडिशन को समझने के कोशिश करोगे।